तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं लास्ट रूल सर्वाइवल। तो दोस्तों आज हम हमारे बेस में तीन बंदे ऑनलाइन थे, रात को लगभग तीन बजे की बात है। तो एक बीस्ट भाई ऑनलाइन थे, एक नेगी भाई ऑनलाइन थे और एक मैं ऑनलाइन था। तो नेगी भाई ने मुझे बोला कि चलो यार रेड करके आते हैं, यहाँ पे बेस में बैठे बैठे बेस का ध्यान रख रहे हैं, तो बेस का भी ध्यान रह जाएगा क्योंकि हम लोग सर्वर में ही है और रेड भी कर लेते हैं यार, तो धीरे धीरे सर्वर भी वाइप हो जाएगा, एक अच्छी खासी रेड निकाल लेते हैं। तो मैंने बोल दिया चलो ठीक है, हम दोनों चलते हैं और रेड करके आते हैं। अब मैं आपको बता दूं, मेरे पास में जैसे कि बॉम्ब की रेसिपी नहीं है, तो इसीलिए नेगी भाई के पास में भी बॉम्ब की रेसिपी नहीं थी, लेकिन बाद में उन्होंने रेसिपी निकाल ली। उन्होंने बताया कि मैंने बॉम्ब की रेसिपी निकाल ली है और अब हम लोग रेड करने चल चलते हैं। तो इसलिए बॉम्ब उनके क्राफ्ट में है अभी, तो इसलिए रेड वही करेंगे, क्योंकि यार क्राफ्ट में रहेंगे तो बॉम्ब यार जिसके रहेंगे वही तो रेड करेगा, सीधी सी बात है। तो इसलिए मतलब मैं उनको सिर्फ कवर देने के लिए बाहर यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ, ठीक है। तो उन्होंने रेड स्टार्ट कर दिए और मुझे बेस में यार काफ़ी ज़्यादा लार्ज स्टोरेज दिखाई दे रहे हैं। अब बाद में देखेंगे लूट कितनी ज़्यादा मिल रही है। तो मुझे नीचे जाने में थोड़ा डर लग रहा था यार, वो इसलिए कि मुझे नीचे एक ट्रैप दिखाई दे रही थी और मुझे लग रहा था शायद उसमें एमओ हो। तो यहाँ पे मतलब जब नीचे जाने में मुझे डर लगा तो मैंने नेगी भाई से बोला कि पहले अपने दोनों के स्लीपिंग बैग लगा दो यहाँ पे पास में, क्योंकि नेटल भी इन्हीं के पास थी। मैं तो मतलब यार जैसे नेगी भाई ने बोला ना, मैं मतलब एक सिरिंज उठा के आ गया और एक उजी और थोड़ी बहुत एमओ लेकर यहाँ पे आ गया। और बोन की आर्मरी उठा ली मैंने जल्दबाजी में, ना स्टील के लिए ना आ, वो आयरन के लिए, बस ऐसे कैसे आ गया यार मैं। वैसे भी देखो रात को तीन बजे दिमाग इतना ज़्यादा काम तो करता नहीं यार, आधे तो नींद में रहते हैं हम लोग। तो चलो यहाँ पे देख लो, मतलब कि यार काफ़ी वेपन स्टोरेज पे तो लॉक ही नहीं है यार, तो मैं लूट आराम से देख सकता हूँ। वैसे कुछ खास लूट अभी तक मुझे दिखाई नहीं दे रही। चलो इसमें देखते हैं लार्ज स्टोरेज में क्या है। ओके भाई सब सल्फर पाउडर मिल गया, वैसे ज़्यादा तो नहीं मिला लेकिन जितना मिला है वो भी फ़ायदे का ही है यार, इससे हम और बॉम्ब बना लेंगे यार। तो चलो मैं और वेपन स्टोरेज देखता हूँ यार, इन सभी पे लॉक है, ठीक है। और इधर का ये जो देख लो, इसमें एसएमजी भी दिखाई दे रही है, लेकिन एसएमजी यार मैं सोच रहा हूँ नहीं लूँ अभी फ़िलहाल। मैंने एक किचन नाइफ लिया है ताकि मैं ये लार्ज स्टोरेज तोड़ दूँ, ठीक है। और यहाँ पे इसको तोड़ना इसलिए भी ज़रूरी है, जो नेगी भाई है ना वो पीछे फंस गए यार, ये जो डबल शेल्फ लगी हुई है ना इसके पीछे फंस गए वो। तो चलो वो वो वाला लार्ज स्टोरेज तोड़ रहे हैं, मैं ये वाला तोड़ के देखता हूँ इसमें क्या लूट मिलती है। और फिर मतलब ये लार्ज स्टोरेज टूटने के बाद में नेगी भाई इधर की साइड में आ भी जाएंगे, मतलब उधर की साइड में जाने के बाद में ग्लिच हो रहा है यार, बेस कुछ इस तरह से बना हुआ है कि मतलब ग्लिच हो जाता है। चलो तो ये देख लो नेगी भाई इधर की साइड में निकल गए अब। ओके, और यहाँ पे क्या लूट मिली एक बार मैं देख लेता हूँ यार, मतलब नेगी भाई ने एक लार्ज स्टोरेज तोड़ा था। चलो तो नीडल्स है वहाँ पे और कुछ सिरिंज बनाने का भी सामान है।
तो यार इसमें देख लो, इसमें थोड़ी बढ़िया लूट मिली है मुझे, चेचिस दिखाई दे रहा है, राइफल बैरल है, ओके। तो ये सब मैं कलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मुझे नेगी भाई ने कहा था कि जो भी मतलब ऐसा आइटम मिले ना, बैरल या फिर स्प्रिंग या पाइप, उनको मतलब कलेक्ट कर लेना क्योंकि स्टील हमें ज़्यादा चाहिए। तो यार डिस करके स्टील बना लेंगे, इसीलिए मैंने सोचा यार चलो ये तो ले लेते हैं। अब बाद में मैंने फिर नेगी भाई से एक बात और पूछी कि यार कौन सी कौन सी चीज़ की कमी है अपने बेस में, तो उन्होंने बताया कि प्लेट की कमी है और मशीन गियर की कमी है, उन्हें हम डिस नहीं करेंगे क्योंकि कार बनाने में वो काम में आती है। दूसरी बात, जो स्टील आर्मर होती है उसमें भी काम में आती है प्लेट, जैसे कि आपको पता ही है, तो इसलिए उन्हें डिस नहीं करेंगे हम लोग। तो यार दोस्तों यहाँ पे जो वेपन स्टोरेज है ना उसको मैंने नहीं देखा था, और यहाँ पे काफ़ी कमाल का मतलब कमाल की गन मिल चुकी है यार थोड़ी बहुत, ये देख लो। तो ये मैंने कलेक्ट कर ली है, और जो मतलब रेड डॉट था वो भी मैंने ले लिया है, तीन रेड डॉट मिले हैं मुझे, जैसा कि आप देख ही सकते हो यार। अब दोस्तों वैसे तो देखो सर्वर में अभी रात को तीन बजे इक्के दुक्के बंदे ऑनलाइन है, तो इसलिए हम आराम आराम से बेस को लूट रहे हैं बिल्कुल, है ना। और मतलब यहाँ पे कोई डर भी नहीं है क्योंकि यहाँ पे कोई बंदा नहीं आने वाला। आप मैप में देख सकते हो, छोटा सा मैप जो दिखाई दे रहा है उसमें मतलब हम कहाँ पे हैं, एयरपोर्ट की साइड में हम अभी, और मतलब यहाँ पे कोई बंदा मुश्किल ही आए क्योंकि बिल्कुल साइड में। चलो तो यार यहाँ पे प्लेट भी मिल गई है मुझे आयरन की, तो ये भी मैंने कलेक्ट कर ली है। बाकी यार मैं थोड़े बहुत नीडल्स ले लेता हूँ क्योंकि ये क्या है मतलब स्टील आर्मर बनाने में काम में आती है ना। तो ये वेपन स्टोरेज तो पूरी तरह से खाली है, लेकिन जो भी हो यार, जो भी लूट मिली ना इस बेस में वो मतलब पैसा वसूल है एक तरह से। मतलब जितने बॉम्ब लगे ना तो मतलब वैसी लूट हमें मिल गई, ठीक ठाक लूट मिल गई। एक ए के एम भी मिल गई है यहाँ पे। चलो तो ये भी मैं कलेक्ट कर लेता हूँ, और शॉर्ट गन भी है यहाँ पे, शॉर्ट गन भी ले लेता हूँ, और आयरन आर्मर भी दिखाई दे रही है। अभी मैं बोन आर्मर एक्विप करके आया था, तो अभी मुझे आयरन के आर्मर मिल चुकी है, तो इसको एक्विप कर लेता हूँ यार मैं। चलो अब वैसे तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कि हमारे बेस में मतलब स्टील आर्मर और आयरन आर्मर की कोई कमी नहीं है, लेकिन मैं मतलब जल्दबाजी में बोन आर्मर ही लेकर आ गया यार, क्योंकि काफ़ी मतलब बड़ा बेस है और मतलब उसमें यार कहाँ पे स्टील आर्मर है ये ढूंढने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो मैंने एक क्लोसेट तोड़ी थी यार, उसमें मुझे मैं ये देख रहा था कि मतलब यार कोई स्टील आर्मर या आयरन आर्मर और मिल जाए तो, तो मतलब यार उनको बेस में ले चलेंगे, लेकिन यहाँ पे मुझे बोन आर्मर ही दिखाई दे रही है, ये देखो। तो अभी ये लास्ट वाले एक क्लोसेट और है, उसको भी तोड़ देंगे बाद में। पहले एक लार्ज स्टोरेज तोड़ के देखता हूँ मैं इसमें क्या है। अब दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि यार यहाँ पे कैबिनेट जो है इस बेस की उसको क्यों नहीं तोड़ रहे। तो यार यहाँ पे हम जो बॉम्ब लेकर आए थे ना, मतलब नेगी भाई जो बॉम्ब बना के लेकर आए थे, काफ़ी कम बॉम्ब बना के लेकर आए थे, तो उसमें यार मतलब अब हमारे पास में बॉम्ब ख़त्म हो गए, इसीलिए मतलब नेगी भाई आगे बेस पे रेड नहीं कर रहे। तो उन्होंने बोला कि थोड़ी देर रुकते हैं, उसके बाद वापस बेस पे जाके बॉम्ब बना के लेकर आएंगे। तो अभी जो मैंने पहले एक लार्ज स्टोरेज तोड़ा था ना, उसमें भी मुझे काफ़ी ज़्यादा आयरन प्लेट दिखाई दे रही थी, लेकिन मैंने वो कलेक्ट नहीं किए क्योंकि मेरे बैग में इतना स्पेस नहीं है। तो अभी नेगी भाई और मैं मतलब बेस पे जाके वापस से मतलब कार ले आए हैं यार, और यहाँ पे हम मतलब इसमें ये लूट रख देते हैं ताकि हमारा बैग जो है ना वो खाली हो जाए यार।
तो अब मतलब हम सब कुछ कलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि यार इसमें भी काफ़ी सारे स्टोरेज है यार कार में भी। चलो तो ये मैं डाल देता हूँ यार इसमें, देखो राइफल बैरल डाल दिया मैंने। लास्ट वाले जो स्टोरेज है उसमें मैं फिर सल्फ़र पाउडर डाल दूँगा। ओके तो यार दोस्तों वैसे कुछ भी कहो यार गजब की लूट मिल गई आज का तो यार, मतलब दिन बन गया यार, कुछ भी कहो। तो इस स्टोरेज को मैंने फुल कर दिया है। अब बचा कौन सा यार, ये भी भर चुका है। ओके तो नेगी भाई भी मतलब अपने बैग की लूट इसमें डाल रहे हैं ना, तो इसीलिए जल्दी फुल हो गए कार के स्टोरेज। तो अभी मैं ये वाली जो मतलब हमें ए आर गन मिली है ना, ये भी मैं इसमें डाल देता हूँ, एस एम जी भी डाल देता हूँ, क्योंकि मुझे अभी मतलब ऊजी रखनी है अपने पास में। और ये लास्ट वाला स्टोरेज ये भी फुल है। तो अब ये वाला देखता हूँ मैं, इसमें मैं सल्फ़र पाउडर डाल देता हूँ यार। ये बात सही रही कि देख लो मैंने जो बोला था वही हुआ कि एक लार्ज स्टोरेज खाली रहा है लास्ट का। तो अभी फ्रिज में से जितनी भी ये है ना मतलब बैंडेज और सिरिंज, ये सब कुछ मैं कलेक्ट कर लेता हूँ, क्योंकि अब अपना जो बैग है ना वो पूरी तरह से खाली हो चुका है यार। तो यहाँ से मैं शॉटगन कलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मतलब हमने सारी लूट कलेक्ट कर ली जो जो हमें बाहर मिली। अभी तक हमने इस बेस की कैबिनेट तो तोड़ी नहीं। और फिर उसके बाद हम गैराज पे गए, वहाँ पे हमने मतलब बारह सौ तेरह सौ स्टील बनाई, मतलब ये सारा का सारा सामान डिस करके, जैसे कि स्प्रिंग है, पाइप है, ये सब कुछ। और फिर हम बेस पे गए, बेस पे हम दोबारा मतलब बॉम्ब बना के इस बेस पर वापस आए और अब वापस से रेड स्टार्ट कर दिए। वो इसलिए कि कैबिनेट भी तो मिले तभी तो पूरा बेस तोड़ पाएंगे हम लोग। तो दोस्तों आपको पता नहीं होगा, लेकिन मुझे ज़रूर पता था कि ये जो बेस है ना ये दो फ्लोर का है, इसमें ऊपर भी लूट थी और नीचे वाले फ्लोर में भी लूट ज़रूर मिलेगी। तो अभी ये सीलिंग टूट जाए उसके बाद में देखेंगे क्या लूट मिलती है नीचे। और इस बेस में मतलब कैबिनेट भी नीचे ही है, ऊपर नहीं थी, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये डोर लगा हुआ है ना इसमें कुछ भी नहीं था, तो इसलिए हमने इसको नहीं तोड़ा, हम सीधा डायरेक्ट सीलिंग तोड़ रहे हैं। तो अभी मतलब थोड़ा बहुत बम और लगाना बाकी है यार, उसके बाद में ये मतलब सीलिंग टूट जाएगी यार। वैसे स्टील की सीलिंग है यार, और बेस देख लो पूरा का पूरा स्टील से अपग्रेड है अंदर से। चलो तो यार दोस्तों अभी एक बम और लगाना बाकी है, उसके बाद में सीलिंग टूट ही जाएगी, तो देखते हैं। चलो तो यार सीलिंग टूट गई है। अब मुझे सामने दिखाई दे रहा है कि एक ऑयल रिफाइनर लगी हुई है, एडवर्क बेंच है, काफ़ी सारे फर्नेस लगे हुए हैं। तो नीचे चल के देखते हैं क्या क्या लूट मिलती है। तो पहले तो ये जो बंदा ऑफलाइन पड़ा है ना इसको चेक कर लेते हैं एक बार। ओके तो यार ए के एम मिल गई है मुझे एक और, बहुत बढ़िया बात है यार। और आयरन का हेलमेट मिल गया है एक। चलो तो यार अब बंदे के पास में तो कुछ भी नहीं रहा है, एक बार ऑयल रिफाइनर चेक कर लेता हूँ यार, फ्यूल मिल जाए शायद। ओके तो यार क्रूड ऑयल मिला है थोड़ा बहुत, मतलब सोलह, ज़्यादा तो नहीं। तो यार ये जो मेरे पास में थोड़ी बहुत नेटल थी ना, इसकी मैं बैंडेज बना लेता हूँ। तो यार इधर की साइड में नेगी भाई ने बॉम्ब लगा दिया था, लेकिन मैं बच गया यार। वैसे मतलब डरने वाली बात नहीं है क्योंकि पास में स्लीपिंग बैग लगा हुआ है। तो उन्होंने बता दिया कि मतलब कैबिनेट टूट गई यार, मुझे कैबिनेट दिखाई नहीं दे रही यार, कमाल की बात है, कैसे कैसे ग्लिच होते हैं। कैबिनेट यहीं पे लगी हुई थी बीच में ही और मुझे दिखाई नहीं दे रही थी।
देख लो डोर भी नहीं टूटा है और कैबिनेट यहीं पे थी, और अब नेगी भाई यहीं पे कैबिनेट भी लगा देंगे। यार मुझे मतलब सच में कैबिनेट तो दिखाई नहीं दी थी यार नीचे वाले फ्लोर में, पता नहीं क्या क्या ग्लिच होता है आजकल। तो यार दोस्तों मैंने फर्नेस तो सारे चेक कर लिए यार, उनमें सभी में आयरन है यार। मैं सोच रहा था यार थोड़ी सल्फ़र और मिल जाती, लेकिन सल्फ़र इस बंदे ने शायद लगाई नहीं यार, थोड़ी बहुत लगा रखी थी, मतलब वो मुझे पहले ही मिल गई यार, लार्ज स्टोरेज में थी। तो अभी नेगी भाई ने लगा दी है यार कैबिनेट अपनी, और अब मैं भी बेस को तोड़ने में उनकी हेल्प करूँ यार। पहले मैं एक बार जो टीसी में लूट मिली है ना वो दिखा देता हूँ आप सभी को। तो 5 पॉइंट भी मिल गए यार, तो ये लूट मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। स्टोन है थोड़ा बहुत, चलो तो फ्यूल मिल गया, फ्यूल अच्छा खासा मिल गया यार। अच्छा तो मतलब इसके पास में ऑयल रिफाइनर थी ना, तो उसमें क्रूड इसीलिए कम था क्योंकि इसने फ्यूल बना लिया था। तो यहाँ पे मेड किट भी उठा लेता हूँ यार मैं, मेड किट काम आएगा हमारे इसलिए। तो यार दोस्तों यहाँ पे मेरा चार्ज जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म होने वाला था मोबाइल का, तो इसलिए मैंने नेगी भाई को बोला कि यार जल्दी से बेस को तोड़ते हैं और अब यहाँ से निकलते हैं, क्योंकि मेरा फ़ोन कभी भी ऑफ हो सकता है, मतलब 5% चार्ज रह गया था। तो यहाँ पे यार बंदे ने लार्ज फर्नेस भी लगा रखे है, बाद में मैं अभी चेक कर लूँगा यार, पहले बेस को तोड़ देता हूँ, क्योंकि नेगी भाई ने यह भी बोला था कि यार वुड कम है अपने पास में, तो वुड मिल जाए तो अच्छी बात होगी, वुड कलेक्ट कर लेना, मतलब बेस में मिले इसमें रेड में तो ले लेना, छोड़ना मत। तो वुड मैं अभी ले लूँगा, ठीक है, क्योंकि यार मतलब चारकोल बनाना है इसीलिए वुड चाहिए, और कोई बात नहीं है, मतलब बेस वेस नहीं बनाना हमें, मतलब हमें चारकोल चाहिए। अगर इस बेस में चारकोल मिल जाता तो हम वो कलेक्ट कर लेते, फिर वुड नहीं लेते। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत चारकोल और मिला है, यहाँ पे 5000 चारकोल मिल गया, चलो यार बढ़िया हुआ। यहाँ पे थोड़ी बहुत वुड और है, मैंने कलेक्ट कर लिए। चलो तो यार दोस्तों ये रेड तो कंप्लीट हो चुकी है, सर्वर वाइप हो गया है नहीं अभी तक कुछ पता नहीं है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आज के ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, और जिन भाइयों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।